नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे स्विशेश कारिक्रम आरोग्य भ्रमान में और मैं हूँ आपके साथ प्रयांका शर्मा दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बेहद ही दिल्चस्प विशेपर जो है एसिडिटी जिसके बारे में हम सब लोग थोड़ा बहुत जानते ही हैं और कोई ना कोई हमेशा चोटी मोटी एसिडिटी से जूजा जरूर होगा तो उसी पर हम बात करेंगे लेकिन आयरुवेद के माध्यम से एसिडिटी को किस तरीके से देखा जाता है क्या-क्या बिमारियां हमारे शरीर के अंदर एसिडिटी को लेकर हो आप सभी से बताना चाहती हूँ कि अगर आप किसी बिमारी का इलाज ढून रहे हैं अगर आप चोटी से चोटी या बड़ी से बड़ी बिमारी का इलाज आपको नहीं मिल पा रहा है तो परिशान ना हूँ चेंतित ना हूँ सिर्फोन उठाइए और हमें कॉल किजिए उन हुर्मारा विशे हैं अगर कुई ना कोई या इसी का शिकार हुआ ही है युद कर दोड़े से देर के लिए हुआ हो फिल्कु फार्षा गान के लिए हुआ हुआ हूँ तो मैं जाना चाहते हूं कि आरवेद में इसको किस तरीके से देखा जाता है के आईसीडिटी को आयरवेध में कोशलग कहेंगे लेकिन रहा हूँ यह यहाँ निदान की हो तो एलोपेध में इसका पूर्ण में निदानother नहीं अयरवेध में इसका पूर्ण रुप से निदान निदान लेकिन वही निर्भर करता है दिग करते हैं प्रकार के बारे में स्वामी जी हम बात करेंगे लेकिन मैं आपको दर्शकों से जोड़ना चाहूंगी कि आप उन दर्शकों को कुछ कहें जो एसी डिटी जो देखने में बहुत माइनर प्रॉब्लम लगती है लेकिन उसको कहने से हिच की चाहते हैं और बताते हुए भी शर राजा को इस सरम करने के तो सरम ऐसी चेगे पर रोगी बोगिया से का सरम करना जो है इस ओने जो जया इसको भोगना होता है जी एसी डिटी बढ़ती है, खटा डकार रहा है बहुत सारी चीज उसे लेकिन हैरीटेड होने से क्या मतलब आप सरमिंदगी से क्या लेंगे आज नहीं तो वो जो प्राबलम आगे चलकर बढ़ जाएगी तो उससे में तकलीफ होगी पहले तक आप कारण को नहीं जानेंगे तर तक आप उसका निदान नहीं कर सबस्क्ते स्वामेजी जी कारणों बात करेंगे लेकिन उससे पहले हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके है नमस्कार स्वागत है आपका अपना नाम बताएगे तो इससा कर रहे हैं मैडम और उनको 26 जनवरी 2015 में रात में लगवा हुआ था 27 को अमने सुभा सिविल हॉस्पिटल अम्दाबाद में एडमिट किया, ट्रिस्मन्क चला और 2 फर्वरी को उनको वहां से रिया किया गया, उसके बाद अमने विजियो थेरापी वगएर अच्छे महिने तक चराया थोड़ा चलकर लेते थे लेकिन अभी वो बिल्कुल चलकर नहीं पा रहे हैं और आवाज भी थोड़ी कम हो गई है, तो मैं स्वामी जी से ये जानना चाहता हूँ कि क्या ये लगवाज ठीक हो सकता है मैं आप से उनकी उम्र जानना चाहती हूँ मैं आप से शरीव बात जानना चाहूँगा कि इनका जो रिपोर्ट है उसमें जो ब्रेन में ब्लड क्लॉट हो कितने सेंटीमीटर का है दूसरा जब इनको ये पैरालाइसिस का आटेक आयेगा आया था तो ये बीपी से हुआ है या डायविटीस से हुआ है या आकास्मिक सरीर के नर्वस सिस्टम डाउन होने से हुआ है जब तक आपके ब्रेन का क्लॉट पूर्ण रूप से डिजॉल नहीं होगा तब तक पैरालाइसिस कंप्लीट क्योर नहीं होगा और ये दुबारा भी हो सकता है तो वह आपके रिपोर्ट की का सिच्वेशन नहीं हम बताई है जी उसमें आता है कि माइल्ड क्लोटिंग था जिसके कारण दाइना हाथ और दाइना पैर बिलकुल काम नहीं करता है बिलकुल तो अभी वह डिजॉल होगा है नहीं अभी डिजॉल का हो पाया हो तो उसी तरह बिस्तर पर पढ़ा ही है कट्टी विसाब उठाके कराना परता है या बैठालना परता है राकेश जी मैं आपको यह बता दू यह पूरूरूप चनिदान हो जाएगा कई बार जो फीजियों की बात करते हैं को पेंचर की बात करते हैं या कुछ लोग मेडरिन थिरीप या दसकर्मा की बात करते हैं सबसे पहले उनको नालेज होना चाहिए कि कौन सी पॉइंट को दबाने से क्या लाब होगा और कौन सी पॉइंट को दबाने से क्या हानी होगी तो इनको ठीक करने के लिए हमारे हिसाब से हमारा जो ट्रीटमेंट का तरीका है मुश्किल से एक महीने का समय जी मैं जाना चाहूंगी काफी परेशान लग रहे थे अपने पिताजी को लेकर ये तो आपके इहां किस तरीके से समधान किया जाएगा मेरे इनको लेकर के आना पड़ेगा उनके साथ में एक बंदा रहेगा हमारी जैसी टूटी फूटी व्योस्ता एक भोजन प्रसाद रहना सहना सब दिया जाएगा हमारा लड़का इनका एकसरसाइज कराता रहेगा अपने आप उसका कोई चार्ज नहीं लेते हैं और खाने प पड़ेगा इनको हमारे हाप एक बार बिल्कुल आने ही पड़ेगा और ज्यादा नहीं एक महिने के अंदर वो सारी क्रियाएं अपने आप करने लगेंगे लेकिन दवा इनको कम से कम डेड़ साल लेनी रहेगी क्योंकि यह दुबारा भी हो सकते लेकिन आप गैरंटी लेत सार्थख प्रयास करेंगे स्वामी जी हम बात कर रहे थे असेडिटी को लेकर तो मैं आपसे जानना चाहती हूं कि उनके कारण क्या क्या है क्या देडिटी के कारण सिरिफ यह नहीं कि डाइजेस्टी शिस्टम से ही आपका मलत्याग नहीं होता है तो ही एसी डिटी बनेगी आसी डिटी के कई कारण है जी जो फोर्निया से भी असी डिटी बढ़ती है यह जरूवाश से जादा मानसिक विचार करने से भी एसीडिटी बढ़ती है और अगर आप आहार विहार की बात करें तो जब भूख लगी तब आप नहीं खाया बाद में खाया या कोई चीज सामने रखी स्वाधिश्ट आपको भूख नहीं तो भी खाया तो इसको हम आपचन में किनेंगे सेल्फ क्रियेटेड एसीडिटी होती है हाइपर एसीडिटी होती है जैसे आप बैठे हैं या कोई भी मैं दर्सकों के बताना चाहूंगा कि बैठें और किसी कारण उन्होंने बहुत ज्यादा डीप विचार करना चालू करें तो उसका पहला इफेक्ट उनका हाइपर एसीड जान के बाद एक गिलाश पानी पीना काफी अच्छा रहेगा उनके लिए तो बीपी बैलेंस में रहेगा या भोजन उपरां तो दोपार में आदा चमच छल्दी और तीन काली मिरच इसके पावडर को अगर लेंगे तो इसके बारे में सवामी जी बात करेंगे लेकिन क्या आप मुझे संपा रहे हैं लगता है हमारा संपर्क तूट गया है स्वामी जी जैसे कि आपने बताया के मांसिक तनाव भी असिडिटी का एक मुख्य कारण है तो वो किस तरीके से मांसिक तनाव में ऐसा है कि हमारे बॉडी आर्गंस को पूर रूप से आपरेट करने क हर्मोंस पॉइंट सारी ब्रेन में ही अबलेबल हैं हम मांसिक रूप से प्रताडित रहेंगे हमारी होप सधूरी रहेंगी या हम उस पे बार-बार सोचते रहेंगे कुछ चीजों को जैसे माली जी हम वर्क कर रहे हैं सुबहरे से आप वर्क पर आया और पूरा दिन काम कर जाए तो आपकी मांसिक्ता तो बनियार दिन खराब हो गया तो आपका दिन खराब होगा अगर आप चाहेंगे कि आज मेहनत किया तो कल फैल मिलेगा परसो तो आप पॉजिटिव हो जाएंगे तो हमारे जो ब्रेन हैं हमारे ब्रेन के 150 बीटा सेल्स में उनके जो हर्मोंस स्वाट डेट होने लगेंगे तो आपको आपको आपर इसीडिटी पढ़ने लगेगे बॉडी में खुजली होने लगेगी रिजन क्या है कि किसी भी चीज को जैसे पाचन रस आएगा तो ही आपका डाइजेस्टन होगा